नमस्कार दोस्तों, Online Help के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग को भी पता ही होगा कि Budget 2019 जो है वो सामने आ गया है और इस बजट में एक बहुत बड़ी खुशखबरी उन लोगों के लिए आई है जिसकी भी इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से कम है। यानी कि आप महीने में पंद्रह हज़ार रुपये से कम कमाते हैं तो आपको हर महीने तीन हज़ार रुपये का पेंशन मिलेगा। तो इसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल में बताता हूँ कि क्या है योजना, कैसे आपको इसका लाभ मिल सकता है। चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करूंगा कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आप हर एक काम की खबरों से अपडेट रह पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताता हूँ इस योजना के बारे में कि क्या है योजना और कैसे आपको इसका लाभ मिलेगा। लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक माइंड क्विज क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख डालना है और इससे आप जीत सकते हैं Online Help की तरफ से बहुत सारे सरप्राइजिंग गिफ्ट्स और इनाम। तो आज का सवाल ये है कि बजट कितने साल बाद जारी किया जाता है। जैसे कि ये Budget 2019 में जारी किया गया तो अगला बजट किस साल जारी किया जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं इस योजना के बारे में। तो इस योजना का नाम है pradhanmantri shram yogi mandhan yojana। इस योजना के तहत जो है 60 साल जो भी लोग असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं और उसकी आयु इनकम जो है पंद्रह हज़ार रुपये से कम है तो उसे 60 साल की आयु के बाद हर महीने तीन हज़ार रुपये की पेंशन मिलेगी। लेकिन उसके लिए क्या-क्या शर्तें हैं ये मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको इस योजना का लाभ मिलेगा और कौन-कौन से लोग जो है इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो लोकसभा चुनाव से पहले अपने अंतरिम बजट में मोदी सरकार ने गरीब कामगारों को बहुत बड़ा तोहफा दिया है। वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने Budget 2019 में असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए मेगा पेंशन योजना की घोषणा की है। अब यहाँ बात कर लेते हैं असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले कौन लोग होते हैं। तो जैसे कि असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले, जैसे कि कोई किसी दुकान पे काम कर रहा है या इलेक्ट्रीशियन है, प्लम्बर है, जो कि परमानेंट नहीं है, ठीक है, या कोई रोड में काम करता है कभी, तो वो लोग असंगठित क्षेत्र के मजदूर होते हैं। और जो भी घरेलू कामकाज में जो लोग काम करते हैं वो असंगठित क्षेत्र के मजदूर होते हैं। तो उनके लिए ये योजना चलाया गया है। और अगर उसकी इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से कम है तो उसे हर महीने सौ रुपये जमा करने होंगे और जब उसकी आयु साठ साल से ज़्यादा हो जाएगी, साठ साल के पार कर जाएगी, तो उसे हर महीने तीन हज़ार रुपये जो है पेंशन के रूप में उसे दिया जाएगा। तो ये काफ़ी बड़ी योजना होने वाली है, इसे दस करोड़ लोगों को लाभ।